तो मेरे दोस्तों मैं आप लोगों से बोला कि मैं दूसरा वीडियो लाँगा तो यह दूसरा वीडियो ला चुका हूँ और मैं जहाँ पास अभी खड़ा हूँ यह आप लोग यहां का आपको बैग्राउंड दिखाऊंगा और हमारे चैनल में आप नए हो तो चैनल को सस्क् जो कि खमर्दा में और इसको पूरा नाम से बोला जाये तो स्वामी करपात्री जी आउट्डूरी शीडियम के नाम से जाना जाता है और यह पीजी कॉलेज के सामने बना हुआ है और तीसरा कोस्टन था सर यह मैदान गिट्टी का है यह मिट्टी का तो मेरे दोस्त यह जो कि आप लोगों को चार बर अपलोग को मैं इसको ग्राउंड का है और उसको पांच मिने कंप्लीट ना है उसके बाद बूले थे सर जी रंडिंग का टाइम कितना रहेगा तो मेरे दोस्त रंडिंग का टाइम आप लोग सुबे आ सकते वही छैसे से कोशंधा भाई में भी जॉइन कर लिए हूँ तो रहने की सुविधा है क्या तो मेरे तों आप यहां रहेऊ तो आप किरायी से भी रह सकते हैं और उतना मेरे को पता निए इसके बारे में आप लोगों को सरकार के दरफ चाब रहने के सुविधा है या नहीं तो आप एक बार कमेंट करना में दूसरा वीडियो और बनाऊंगा तो उसमें बताऊंगा तो आप मेरे दोस्त आप लोगों का साथवा कोश्चन था सर्जी राउंड पूरा करने के लिए कितना मिनट दिया जाएगा तो मेरे दोस्त आपको बताया हूं कि पांच मिनट दिया जाएगा यहां पर बड़ी जन संक्या में हमारे देश के नवजवान लोग अपने अपने ट्रेनिंग को पूरा करने के लिए यहां आए हुए हैं जिससे कि इन लोगों का आर्मी में चैन हो सके और हाँ दोस्तों हमारे पहले वीडियो को आप नहीं देखे हैं तो जाकर आप जरूर देखिए डिस्रिप्शन बॉक्स और आप बेटन में उसका लिंक दिया हुआ है तो मेरे दोस्त यहां पर हमारे एक नजवान उल्टा चल रहा है क्योंकि इसको उल्टा चलने के प्रेक्टिस होने के कारण यह अपना कंदा को मजबूत करने के लिए यह उल्टा चल रहा है तो इस नजवान के लिए कम से कम एक लाइक जरूर करना मेरे दोस्त तो मेरे दोस्त यहां पर हमारे जवानों को बीम कभी प्रेक्टिस कराया जा रहा है और यहां पर कमांडर जैसे जैसे उसको आदेश देते हैं उसी हिसाब से लोग अप डाउन करते हैं और इसके बगल में हमारे जवानों को डिप्स भी कराया जा रहा है जिससे कि लोगों का सोल्डर मजबूत बन सके तो आप लोग सामने देख सकते हैं यहाँ पर बिम और डिप्स का भी प्रेक्टिस कराया जा रहा है तो मेरे दोस्त आप जितना बड़ा देख रहे हैं यह हमारा कमर्धा का पूरा आउटडोर इस्टेडियम है जहां तक आपका नजर जा रहे हैं पूरा का पूरा आउटडोर इस्टेडियम है और इसको स्वामी करपात्री जी आउटडोर इस्टेडियम के नाम से भी जाना जाता है और इसके पीछे एक swimming pool है, उस swimming pool को भी दिखाता हूँ मैं, वो swimming pool यह रहा, यदि मेरे दोस्त आपको तैरना नहीं आता है, तो आप यहाँ पर आकर अपना तैरने की training को पूरा कर सकते हैं, और यहाँ पर training के लिए आपको पैसा देना पड़ता है, और पैसा देने के बाद अ करना हुआ है, किर्केट का मैदान, आप लोग सामने देख सकते हैं, यह किर्केट का मैदान है, और यहाँ पर हमारे खिलाडी लोग अपना किर्केट का भी rehearsal करते हैं, तो मेरे दोस्त यह वीडियो कैसा रहागा, कॉमेंट करके जरूर बताओ, हमारे चैनल में याप नए हो